Welcome to the Prayagraj institute daily current affair की सीरीज में हमारे सामने पहला क्वेश्चन है कि हाल ही में एशियन हॉकी चैंपियनशिप 2023 की विजेता कौन सी टीम बनी है? तो यह है अपना देश भारत। तो जो हॉकी चैंपियनशिप 2023 का जो आयोजन किया गया था उसका आयोजन किया गया था राधा कृष्ण स्टेडियम में। कहाँ? राधा कृष्ण स्टेडियम में, जो कि चेन्नई में है। इस तरह से भी याद रखना है कि राधा कृष्ण स्टेडियम चेन्नई में है। और इसमें इसमें जैसा कि हम जानते हैं कि जो हॉकी टीम है उसके कैप्टन है हरमनप्रीत सिंह। तो इनकी अगुवाई में भारतीय टीम ने दो गोल से पिछड़ने के बाद शानदार वापसी करके 12 अगस्त 12 अगस्त 2023 को मलेशिया को 4-3 से हराकर चौथी बार, देखिए ये चौथी बार एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी प्रतियोगिता का खिताब जीता है। तो अगर आपसे पूछा जाए कि भारत जो है वो कितनी बार ये जीत चुका, ये फोर्थ टाइम से चौथी बार है जिसको एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी हॉकी प्रतियोगिता का जो खिताब है भारत ने अपने नाम किया। और इसका आयोजन कहाँ पे हुआ है? चेन्नई के राधाकृष्णन स्टेडियम में। चेन्नई के राधाकृष्णन स्टेडियम में इसका आयोजन किया गया था। और यह एशियन हॉकी चैंपियनशिप का एशियन हॉकी चैंपियनशिप का सातवां संस्करण है। मतलब कि ये सेवन, मतलब कि सातवीं बार ये हो रहा था, जिसमें से चार बार खिताब किसके हाथों में आ गया? भारत के हाथों में चार बार खिताब आ गया है, ठीक है। और इसका आयोजन प्रत्येक दो वर्ष में किया जाता है। इसका आयोजन जो है एनुअल नहीं है, कैसे किया जाता है? प्रत्येक दो वर्ष में। जैसे जो वर्ल्ड क्रिकेट टूर्नामेंट होता है वो चार वर्ष में किया जाता है, लेकिन जो एशियन हॉकी चैंपियनशिप है उसका आयोजन प्रत्येक दो वर्ष में किया जाता है। तो इस चीज को याद रखिएगा। तो इस प्रश्न से हमने क्या क्या जाना कि जो एशियन हॉकी चैंपियनशिप 2023 है उसका आयोजन चेन्नई के राधा कृष्ण स्टेडियम में किया गया और यह खिताब इस बार जो है वो भारत ने जीता है। किसको हराया है? तो मलेशिया को इसने जो भारत ने चार तीन से हराया, ठीक है। और ये और हॉकी जो टीम है उसके कैप्टन है हरमनप्रीत सिंह, ठीक। और एशियाई चैंपियनशिप जो है वो चौथी बार भारत के नाम आता है। एशियन हॉकी चैंपियनशिप का यह सातवां संस्करण था। तो ये कुछ जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको याद रखना है, ठीक है। अब चलते हैं अगले प्रश्न में। हमारे सामने जो अगला प्रश्न है कि एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी में खिताबी जीत के बाद भारतीय हॉकी टीम रविवार, रविवार मतलब कि 13 अगस्त की बात की जा रही है, 13 अगस्त, ठीक है, 13 अगस्त, 13 अगस्त एफआईएच की न्यूनतम रैंकिंग में किस स्थान पर पहुंच गया है? तो जैसा आपको आंसर दिख रहा है तीसरे स्थान पर पहुंच गया, ठीक है। तो रैंकिंग में जो है वो तीसरा स्थान जो है वो हासिल हो चुका है भारत को। तो इसके बारे में थोड़ी सी और इंफॉर्मेशन लेते हैं। देखिए, एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी खिताबी जीत के बाद भारतीय हॉकी टीम 13 अगस्त को एफआईएच जो फेडरेशन ऑफ इंटरनेशनल हॉकी है उसकी जो लेटेस्ट रैंकिंग है, नवीनतम रैंकिंग है, उसमें भारत जो है वो तीसरे स्थान पर पहुंच गया है। कौन सा पोजीशन? थर्ड रैंक पे पहुंच गया है। और देखिए यहाँ पे जो है अंक की बात की गई है, तो अंक की बात भले आप भूल जाएं कि कितना अंक इसको प्राप्त हुआ है जिसकी वजह से वो तीसरे स्थान पे पहुंचा है, ये हम दिमाग में नहीं रखेंगे। हम दिमाग में ये रखेंगे कि पहला स्थान किसको प्राप्त हुआ, दूसरा स्थान और तीसरा तो हम जान ही रहे हैं कि भारत जो है तीसरे स्थान पे पहुंच गया है। तो देखिए इस रैंकिंग में, इस रैंकिंग में आ, नीदरलैंड जो है वो पहले स्थान पे है और बेल्जियम जो है वो दूसरे स्थान पे है। अब भारत जो तीसरे स्थान पे पहुंचा है वो किसको पिछाड़ के पहुंचा है? इंग्लैंड को। तो इस बात को थोड़ा सा एक बार फिर से ध्यान में देखिए। देखिए एशियन एशियाई चैंपियनशिप ट्रॉफी में खिताब जीत के बाद भारतीय हॉकी टीम की जो F I H, F I H की जो रैंकिंग है उसमें रैंकिंग पहुंच गई है तीसरी। और किसको इसने पछाड़ा है? इंग्लैंड को। इंग्लैंड को पछाड़ के तीसरे रैंक पे भारत पहुंच गया है। ठीक है, पहली रैंकिंग में कौन है? नीदरलैंड, और दूसरे रैंकिंग में दूसरे स्थान पे है बेल्जियम। ठीक, तो ये कुछ पॉइंट्स आपको याद रखने हैं इस प्रश्न से। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न में। हाल ही में किस भारतीय को यूके संसद द्वारा सशक्त महिला आइकॉन, ठीक है, सशक्त महिला आइकॉन, इस पॉइंट को याद रखना है, सशक्त महिला आइकॉन पुरस्कार 2000 ये तेईस है, ठीक है, 2023 दिया गया है। तो ये है मायरा ग्रोवर। मायरा ग्रोवर के बारे में जानते हैं। देखिए मायरा ग्रोवर को यूके संसद के हाउस ऑफ लॉर्ड्स द्वारा, क्या हाउस ऑफ लॉर्ड्स द्वारा सशक्त महिला आइकॉन पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अब हम बात करते हैं अगले प्रश्न में। ये प्रश्न बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको जो है अगर हम कहें कि मोस्ट आईएमपी में रखा जाए तो कोई गलत बात नहीं होगा। देखिए अभी जो है सत्रह जो बड़े राज्य हैं, सत्रह बड़े राज्य, प्रमुख राज्य, उनकी राजकोषीय स्थिति है। राजकोषीय स्थिति का मतलब जो है उनका जो फिस्कल स्टेटस है पर आधारित एक रिपोर्ट तैयार की गई और इस रिपोर्ट में उनकी स्थिति या ये कहा जाए उनका स्थान कौन सा रहा ये बताया गया। तो इसमें जो शीर्ष मतलब जो पहले स्थान पे रहा वो रहा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है सत्रह राज्यों के राजकोषीय स्थिति पर आधारित रिपोर्ट में पहले स्थान पर रहा। अब अगर महाराष्ट्र पहले स्थान पे है तो दूसरे स्थान पे, तो दूसरे स्थान पे छत्तीसगढ़ है। ठीक, पहले स्थान पे महाराष्ट्र, सेकंड पे छत्तीसगढ़, तीसरे पे तेलंगाना, ठीक है, तेलंगाना यहाँ पे देख सकते हैं, या तेलंगाना जो है तीसरे स्थान पे। अब नीचे से जो टॉप करने वाले हैं, नीचे से टॉप करने वाले में मतलब कि सत्रहवें स्थान पे पश्चिम बंगाल हो गया, सोलहवें पे पंजाब और पंद्रहवें पे केरल। इस तरीके से भी आप याद रखिए कि सबसे लास्ट पायदान पे सत्रह राज्यों में जो आया है वो पश्चिम बंगाल सत्रहवें स्थान पे, पंजाब सोलहवें स्थान पे, इस यहाँ पे मैं लिख दे लिख दे रहा, और पंद्रहवें पे केरल आया। ठीक है, अब ये जो राजकोषीय स्थिति पे आधारित रिपोर्ट थी उसके चार प्रमुख राजकोषीय जो फिस्कल मापदंड हैं वो रखे गए थे। एक तो ये रखा गया कि राजकोषीय घाटा, मतलब कि जो फिस्कल डेफिसिट है वो उस राज्य का कितना है, प्लस जो स्वयं का कर राजस्व जो टैक्स रिवेन्यू है वो कितना है। जो तीसरा है ऋण स्तर, ठीक है, राज्य ऋण स्तर जो उसका जो है डेप्ट वो कितना है। और लास्ट में ये रखा गया है जो रिवेन्यू रिसिप्ट है, राजस्व प्राप्तियां, और राजस्व प्राप्तियों के मुकाबले में जो ब्याज भुगतान है, इंटरेस्ट ऑफ पेमेंट, वो कितना है। अब यहाँ पे बात आती है कि इंटरेस्ट ऑफ पेमेंट क्या होता है। देखिए, जब कोई राज्य जो है या कोई देश कर्जा लेता है तो उस कर्जे का जो इंटरेस्ट होता है, जो उस केवल इंटरेस्ट को चुकाना होता है, उसको हम बोलते हैं इंटरेस्ट ऑफ पेमेंट, ठीक। तो चार पॉइंट कौन कौन से हैं? एक है फिस्कल डेफिसिट, दूसरा है स्वयं का कर राजस्व मतलब टैक्स रिवेन्यू, प्लस राज्य स्तर का जो डेप्ट है वो, और लास्ट में रखा गया है राज्य राजस्व जो प्राप्ति है, जो रेवेन्यू रिसिप्ट है, उसके मुकाबले में जो इंटरेस्ट ऑफ पेमेंट है वो कितना है। तो ये फोर पॉइंट्स थे जो फिस्कल स्टेटस पे आधारित जो रिपोर्ट तैयार की गई थी, जिसमें महाराष्ट्र जो है वो पहले स्थान पे, छत्तीसगढ़ तीजी जो है वो दूसरे स्थान पे है और तीसरे स्थान पे तेलंगाना है। तो इस तरीके से याद रखना है। लास्ट पायदान पे जो है पश्चिम बंगाल, उसके बाद सोलहवें स्थान पे पंजाब और पंद्रहवें स्थान पे केरल रहा। अगला प्रश्न, जमीनी स्तर से 120 मीटर ऊपर पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में देश का शीर्ष राज्य। देखिए, एक दो पैमाने हैं, एक जो है 120 मीटर और दूसरा जो है 150 मीटर हाइट वाले पवन मतलब विंड पावर इंस्टॉलेशन की बात की जाती है। तो यहाँ पे जो प्रश्न पूछा जा रहा है कि ग्राउंड लेवल से 120 मीटर ऊपर पवन ऊर्जा क्षमता के मामले में देश का शीर्ष राज्य कौन सा है, तो शीर्ष राज्य है गुजरात, ठीक है, गुजरात है। तो अब बात करते हैं कि अगर टॉप पे गुजरात है तो उसके बाद अन्य रैंकिंग क्या है। जो यहाँ पे गीगावाट दिया है, ठीक, इसको याद नहीं रखना है, बस ये याद रखिए कि टॉप पे कौन है। तो 120 मीटर ऊंचाई वाले विंड पावर इंस्टॉलेशन में है गुजरात पहले स्थान पे, राजस्थान दूसरे स्थान पे, कर्नाटक तीसरे स्थान पे और Maharashtra fourth position, fifth position पे है आंध्र प्रदेश। अब दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे ये भी बन सकता है कि जमीनी स्तर पे 150 मीटर पवन ऊपर पवन ऊर्जा क्षमता में कौन सा राज्य पहले स्थान पे है, दूसरे, तीसरे, चौथे, ये देख लेते हैं। तो राजस्थान जो है वो फर्स्ट रैंक, सेकेंड रैंक पे गुजरात हो गया, थर्ड रैंक पे महाराष्ट्र हो गया, कर्नाटक फोर्थ पोजीशन पे और आंध्र प्रदेश फिफ्थ रैंक पे, ठीक है। अब अप्रैल 2023 तक का जो है वो जो तटीय पवन, जो शोर विंड पावर इंस्टॉलेशन है, उसकी कैपेसिटी के बेस पे भारत भारत जो है वो चौथे स्थान पे है। तो टॉप पे कौन है? चीन पहले स्थान पे, संयुक्त राज्य अमेरिका सेकेंड पोजीशन पे और थर्ड रैंकिंग पे है जर्मनी। तो इस तरीके से अगर पूछा जाए कि विंड पावर इंस्टॉलेशन या पवन ऊर्जा क्षमता के पॉइंट ऑफ व्यू से भारत की पोजीशन क्या है? तो भारत की पोजीशन है फोर्थ रैंक, ठीक है। फर्स्ट पे कौन है? फर्स्ट पे है चाइना, संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए जो है सेकंड रैंक पे है और थर्ड रैंक पे जर्मनी है, ठीक है। नेक्स्ट, हाल ही में भारत का पहला कृषि डाटा एक्सचेंज, कृषि डाटा एक्सचेंज और कृषि डाटा प्रबंधन फ्रेमवर्क कहाँ पे लॉन्च किया गया? तो ये है हैदराबाद में। देखिए, तेलंगाना की जो कैपिटल है हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डाटा एक्सचेंज और कृषि डेटा प्रबंधन ढांचा शुरू किया गया और तेलंगाना के आईटी और उद्योग मंत्री तारक रामाराव ने हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज, ठीक, ADEX, ठीक है, ADEX और कृषि डेटा प्रबंधन फ्रेमवर्क ADMF लॉन्च किया है। ये बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इसको जरूर याद रखिए। कहाँ पे लॉन्च किया गया? हैदराबाद में भारत का पहला कृषि डेटा एक्सचेंज, इसको भी आप मोस्ट इंपॉर्टेंट में रखिए, ठीक है। नेक्स्ट, केरल विधानसभा ने प्रस्ताव पारित कर केंद्र से केरल का नाम, केरल का नाम बदलकर क्या रखने का प्रस्ताव रखा है या आग्रह किया है? केरलम, ठीक। तो देखिए, जो केरल के मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन, उनका कहना यह है कि हमारी मलयालम भाषा में केरलम है, जबकि अन्य भाषाएं इसको केरल कहती हैं, ठीक। तो हम जो है इसका नाम केरल ना रख के हम क्या रखेंगे? केरलम रखेंगे। नेक्स्ट, विभाजन विभीषिका दिवस, ठीक है, विभाजन विभीषिका दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो जी हाँ, यह 14 अगस्त को मनाया जाता है। तो देखिए इसकी कहानी कहाँ से स्टार्ट होती है? तो 2021 में हर साल 14 अगस्त को विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में मनाया जाता है और यह स्टार्ट कब से है? 2021 से। तो पीएम मोदी ने 2021 में 14 अगस्त को पार्टीशन हॉरर रिमेम्बरेंस डे के रूप में मनाने की घोषणा की थी। क्या? पार्टीशन हॉरर्स रिमेम्बरेंस डे, या ये कहें कि विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस, क्या 14 अगस्त और 15 अगस्त को स्वतंत्र दिवस मनाते हैं। नेहरू ट्रॉफी नौका दौड़ के उनहत्तरवें संस्करण का आयोजन हाल ही में कहाँ किया गया? तो ये किया गया केरल में। तो देखिए यहाँ पे जो इस प्रश्न में ध्यान रखने वाली बात है कि ये है कि मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन, एक तो याद रखिए कि केरल के मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन। और केरल के अल्लापुझा जिला, अल्लापुझा जिला कहाँ पे है? केरल में है। उसकी जो लेक है पुन्नमदा झील, पुन्नमदा झील, कभी कभी क्या होता है आपसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि यह लेक कहाँ पे स्थित है, ठीक है, जैसे डल लेक हो गई, वुलर लेक हो गई, चिल्का लेक हो गई, लोकटक लेक हो गई। तो यहाँ पे पुन्नमदा जो झील है वो अल्लापुझा, अल्लापुझा डिस्ट्रिक्ट है केरल का, वहां पे नेहरू ट्रॉफी बोट रेस का उनहत्तरवां संस्करण का उद्घाटन किया, ठीक है। इस चीज को आप इतना याद रखिए इस प्रश्न में। अगला प्रश्न, अनवर उल हक काकर हाल ही में किस देश के कार्यवाहक, ठीक है, कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने? तो ये बने हैं पाकिस्तान के। तो देखिए हुआ क्या है कि इससे पहले जो पाकिस्तान के प्रधानमंत्री थे वो थे शहबाज शरीफ। तो उन्होंने इस, उनके इस्तीफा के बाद पाकिस्तान में नए कार्यवाहक प्रधानमंत्री के रूप में अनवर उल हक करार को नियुक्त किया गया। और शहबाज के इस्तीफे के साथ ही 9 अगस्त को पाकिस्तान की संसद भंग हो गई थी, ठीक है। तो शहबाज शरीफ ने 9 अगस्त को इस्तीफा दे दिया था, इस वजह से पाकिस्तान की संसद जो है वो भंग हो गई थी, डिसॉल्व हो गई थी। और पाकिस्तान के राष्ट्रपति आरिफ अलवी ने शहबाज शरीफ और नेशनल असेंबली में विपक्ष के जो निवर्तमान नेता हैं राजा रियाज को कार्यवाहक प्रधानमंत्री चुनने का काम सौंपा था। और उन्होंने दोनों ने क्या सुझाव दिया? उन्होंने सुझाव दिया अनवर उल हक काकर को पाकिस्तान का कार्यवाहक प्रधानमंत्री नियुक्त किया जाए। तो अनवर उल हक काकर जो है पाकिस्तान के कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न यह है कि जापान और दक्षिण कोरिया में आए भीषण तूफान का नाम खानून, ठीक है, खानून किस देश के द्वारा रखा गया है? तो यह रखा गया है थाईलैंड के द्वारा, ठीक। तो कोई ना कोई देश जो है जो ट्रॉपिकल साइक्लोन आते हैं उनके जो है जिम्मेदारी होती है नाम रखने का। तो जो खानून, जो खानून ट्रॉपिकल साइक्लोन है जो कि जापान और दक्षिण कोरिया में आया था, भीषण तूफान था, इसका नामकरण जो है थाईलैंड ने किया था। तो जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है, ट्रॉपिकल साइक्लोन खानून एक सप्ताह से अधिक समय जापान के दक्षिण पश्चिमी द्वीपों के आसपास घूम रहा था, ठीक है। तो ये जो पोजीशन हो गई, दक्षिण पश्चिम की बात की जा रही है तो जापान और दक्षिण कोरिया के बीच में, तो वहां पे जो है बहुत भारी बारिश हुई है और यह जो खानून नाम है थाईलैंड के द्वारा रखा गया था, ठीक है। तो ये तो याद रखिएगा कि जापान और दक्षिण कोरिया में जो भीषण तूफान आया था, ट्रॉपिकल साइक्लोन आया था, उसका नाम क्या है? खानून। इसका नामकरण किसने किया है? तो थाईलैंड ने, ठीक है। तो ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं। यह वीडियो आपको कैसा लगा? ठीक, डेली करंट अफेयर की सीरीज में हमारा यह वीडियो जो है वो पर डे आया करेगा। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद।